प्यारे बच्चों, हम लोग नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, फ्लाइंग हाई। गूगल मीट पर मैंने आपसे कुछ सवाल पूछे थे, आप लोग जवाब ठीक दे रहे थे। मैंने पूछा था कि पूनम डे आउट में आप लोगों ने क्या देखा था पेड़ों पर, तो बच्चों ने सही जवाब दिया, बहुत से बच्चों ने सही जवाब दिया था। और मैं आपको दोबारा वहाँ पर लेके जा रहा हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये पूनम डे आउट से जब मैंने क्वेश्चन उनसे पूछा तो बच्चों ने बहुत से चिड़ियों का नाम बताया, जैसे पिजन बताया, क्रो बताया, स्पैरो बताया, मैना बताया, बहुत सब बताया। तो ये जो पिजन हो या क्रो हो, पैरट हो, मैना हो, स्पैरो हो, जितने भी बर्ड्स हैं ये सब बर्ड्स हैं। फिर मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था कि बर्ड्स में कॉमन क्या देखते हैं आप, तो मैक्सिमम बच्चों ने सही आंसर दिया कि देखिए इनके फीदर्स होते हैं, पंख होते हैं, इनके डैना होते हैं, जैसे ये डैना है, ये देख रहे हैं, ये देखिए डैना है, ये डैना है, ये देखिए डैना है, हम्म, और ये देखिए डैना है इधर, तो ये देखिए डैना है। तो पंख होते हैं, विंग होते हैं जिसको हम डैना कहते हैं। इनके बीक्स होते हैं, चोंच, देखिए चोंच, बर्ड्स के चोंच होते हैं, बीक्स होते हैं। और बर्ड्स के पंजे होते हैं, क्लॉज, देखिए ये क्लॉज है, ये देखिए ये क्लॉज, ठीक है। तो ये कॉमन बातें हैं कि बर्ड्स के पास क्या होता है, फीदर्स होता है, बर्ड्स के पास विंग्स होते हैं और विंग्स के सहारे ही ये उड़ते हैं। विंग्स को हम हिंदी में डैना कहते हैं, ठीक है। और इनके चोंच होते हैं, इनके क्लॉज होते हैं, पंजे, ये कॉमन बात है। लेकिन इस चित्र में ही आपको देख के लगेगा कि भाई ये जो बर्ड्स हैं, they are different to each other, बहुत अंतर है। इंसान में ऐसा नहीं है, शेर, चीता, भालू, इनमें इतना डिफरेंस नहीं दिखाई देता। क्या डिफरेंस दिख रहा है आपको इसमें?
अगर आप सामने होते तो मैं आपसे पूछता, देखिए मोर के पंख देखिए, स्ट्रक्चर, मोर का स्ट्रक्चर देखिए, इसके पंख देखिए, हैं। और इधर देखिए, ये पैरट है, पैरट का देखिए। उसके बाद आप ये देखिए, मैं दिखा रहा हूँ, क्रो को देख लीजिए, इस, इसको देखिए, इसको देख लीजिए, इसको देख लीजिए। क्या दिख रहा है आपको? आपको दिख रहा है कि ये बर्ड्स अलग-अलग हैं, इनका स्ट्रक्चर भी अलग-अलग है, इनके चोंच भी अलग-अलग हैं और इनका कलर भी फीदर्स का अलग-अलग है। सब अलग-अलग दिखाई दे रहा है। ये बहुत डिफरेंट होते हैं एक दूसरे से। और न सिर्फ इतना, बल्कि मैं आपको दिखाऊं अगर, तो इनके चोंच को भी अगर आप देखेंगे, चोंच भी, एक पैरट का चोंच देखिए, इसका चोंच देखिए, इसका देखिए, उसके बाद इस चोंच को देखिए, इस चोंच को देख देखिए, आपको दिखेगा कि ये सब अलग-अलग हैं। तो बर्ड्स में आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस, डिफरेंस दिखाई देगा। जो हमारे चारों तरफ जो बर्ड्स होते हैं, जो कॉमन बर्ड्स होते हैं, ठीक है, ये तो मैंने बहुत तरह का बर्ड्स आपको पिक्चर से आपके बुक में दिया हुआ है, उसको दिखला रहा हूँ। लेकिन ये सारे बर्ड्स आपके आसपास नहीं दिखते, बहुत से बर्ड्स हैं जो आपको नहीं दिखाई देते, लेकिन उसमें जो कॉमन है, जैसे गौरैया, स्पैरो, क्रो, पिजन, वुडपेकर, मैना, कोयल, ये सब हमारे आसपास हमको दिख जाते हैं। और किसी किसी एरिया में मोर भी दिख जाता है, हर जगह नहीं दिखता। अब सिटी के अंदर जो लोग हैं उनको तो मोर नहीं दिखाई देता है, मोर तो वहीं दिखाई देगा जहाँ पर कुछ पेड़ पौधे वगैरह होंगे। अब सिटी में तो पेड़ पौधा बहुत कम मिलता है, तो वैसे बच्चे नहीं देख पाते।
अच्छा, ये तो मैंने आपको दिखलाया कि उनके फीदर्स में डिफरेंस दिखाई देता है, उनके स्ट्रक्चर में भी दिखाई देता है कि कुछ बड़े हैं कुछ छोटे हैं, उनके बीक्स में भी आपको डिफरेंस दिखाई देता है, उनके कलर्स में डिफरेंस दिखाई देता है। सिर्फ इतना नहीं है, उनके साउंड में भी अंतर होता है। अब कोयल की साउंड आपको बहुत अच्छी लगती है और कौवा जब काव काव करता है तो आपको अच्छा नहीं लगता, उसकी वॉइस बहुत कर्कश होती है, अच्छी नहीं होती है। कोयल बहुत मीठा बोलती है, ठीक है। तो उनके साउंड में भी आपको अंतर दिखाई देता है, ठीक है। और मैंने आपको बता दिया अभी उनके बिक्स में भी डिफरेंस है, उनके कलर में डिफरेंस है, उनके बॉडी स्ट्रक्चर में डिफरेंस है, और सिर्फ इतना नहीं है, उनके फूड हैबिट्स में भी डिफरेंस है, वो अलग-अलग चीज़ खाते हैं, ठीक है। हाँ, बाकी चीज़ें तो आपको कॉमन, जैसे मैंने बता दिया, कॉमन दिखती है। उनके पास बी बीक होता है, विंग्स होता है, फेदर्स होता है, टेल होता है, क्लॉज होता है, पंजे। तो अब ये इनका काम क्या है? जैसे बीक जो है उनको वो क्या करते हैं, बीक से क्या करते हैं? ईटिंग फूड, और क्या करते हैं? Catching the prey and in changing the direction while they fly. तो बीक उनका, जैसे मैंने बताया कि अलग-अलग तरह का बीक आपको दिख रहा है। ये अलग-अलग बीक का कारण ये है कि उनका फूड हैबिट्स और फूड आइटम्स अलग होता है। कोई कोई बर्ड्स है ना, वो दाना वाना खाते हैं, कुछ बर्ड्स वो मांस खाते हैं। जैसे अब ये मैं आपको दिखाऊं कि ये गिद्ध है, वल्चर। अब ये मरे हुए जानवरों का मांस खाता है। कुछ क्या होता है कि वो लकड़ी में छेद कर देते हैं और उसमें जो इंसेक्ट्स होते हैं उसको खाते हैं। तो इनका फूड हैबिट्स के कारण इनके चोंच भी अलग-अलग होते हैं। तो इन चीज़ों को तो आपने, मैंने आपको बताया जैसे, और उसके बाद जैसे कुछ पहेलियाँ दी हुई हैं। On my head I have a crest, all say I dance the best. Of my feathers I am proud. Before the rain I cry aloud. अब अगर ये चित्र यहाँ ना बना रहे तो आप इसको पहचानना है कि भाई ये कौन है, किसके सर पर ताज होता है। वो एक गाना नहीं है, एक जानवर ऐसा जिसके दुम पर पैसा, सर पर है ताज भी बादशाहों जैसा। हम्म, वो मैंने एक आपको भेजा भी था, व्हाट्सएप किया था एक यूट्यूब वीडियो निकाल के, ठीक है, तो उसमें इनके बारे में था। तो जाहिर है कि ये पीकॉक है, और पीकॉक आपको मालूम है क्या है? आप तो मोर का पंख भी अपनी किताबों में रखते हैं, बहुत से लोग रखते हैं, पता नहीं आप रखते हैं कि नहीं रखते हैं, लेकिन बहुत से लोग रखते हैं। तो ये पीकॉक है और ये भारत का नेशनल बर्ड है। तो कुछ और नेशनल चीज़ों को मालूम कीजिए। नेशनल फ्लावर क्या है हमारे देश का, हाँ, नेशनल एनिमल क्या है, तो इसको ज़रा सा आप मालूम करेंगे। और देखिए ये क्या लिखता है, long and grooved is my tail, high up in the sky I sail, I pick and eat eat all the mice. यहाँ छूटा हुआ है। The dash is what you call me. तो इसको आप क्या, क्या पहचानेंगे, ये किसके बारे में कह रहा है? ये देखिए ये बर्ड यहाँ बना हुआ है, ये अपने बारे में बता रहा है। तो ये हो गया काइट, चील। देखिए अब ये my feathers are green, my beak is red, guava and green chilli I am fed, I love to copy people's voice and keep making a lot of noise. ये हो गया parrot. Black are my feathers and black is my, यहाँ ये खाली छोड़ा हुआ है, तो आप बताइए क्या होगा। ये देखिए ये पहला क्या है, beak. Black is my beak, caw caw I do all day long, तो ये कौन हो सकता है? ये देखिए, तो थोड़ा सा आप घर में भी प्रैक्टिस कीजिए, घर वालों से भी मालूम कीजिए, ठीक है, ये कौन सा पक्षी है, ठीक है। उसके बाद आप देखिए ये कुहू कुहू, अब पहचानिए कौन सा है। ये तो काव काव वाला है, ये तो काव काव वाला है। और ये देखिए, ये भी काला और ये भी काला, रंग एक जैसा है लेकिन आवाज़ अलग-अलग है। जैसे मैंने कहा कि साउंड अलग-अलग होता है। Everywhere I am found, my sweet voice gives me fame, dash is my name. तो चलिए ये भी आप मालूम कीजिए किस कौन से पक्षी है जो, अ, कौवे की रंग की होती है लेकिन उसका साउंड बहुत मधुर होता है, उसको लोग पसंद करते हैं, ठीक है। तो उसको आप मालूम कीजिए, ये मालूम हो जाएगा। हम्म, Dead animals I do eat, making places clean and neat, high up in the dash I fly, vulture is what I am called by. नाम तो बता दिया। हाई अप इन द कहाँ बहुत ऊंचा उड़ता है, कहाँ उड़ता है? समुद्र के अंदर, जमीन के अंदर, तो यहाँ हो जाएगा sky. My beak is pink, feathers grey, गुटरगू I go on all day, in houses I make my home, a dash is how I am known. तो इसको हम क्या कहेंगे? ये घरों में पाया जाता है, अलमारी के पीछे, कहीं खिड़की के जहाँ आपका रोशनदान बना है वहाँ पर होता है। तो ये कबूतर, पिजन, ठीक है। My beak is very special, I use it like a needle, stitching leaves I make my home, the dash bird is how I am known. इतना खूबसूरत कि आदमी क्या पत्तों को सिलेगा जो ये पत्तों को सिल के अपना घर बना लेते हैं, ठीक है। इसको हम दर्जी ब-, पक्षी कहते हैं, tailor bird. In trunk of trees holes I make, hidden insects I intake, tuk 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 I work all day, the woodpecker is what people say. यहाँ पूरा लिखा भी हुआ है। हम्म, ये वुडपेकर होता है, ये देखिए, ये, ये वुडपेकर है। ये, आ, लकड़ी के तनों में, डालियों में छेद कर देता है, होल बना देता है। टुक टुक।
टुक ऐसे कहीं ये जंगल में आवाज़ आपको सुनाई दे तो समझ लीजिए कि ये वुडपेकर का काम है। हम्म और छेद बना के उस लकड़ी के अंदर जो कीड़े होते हैं ना, उसको खा लेता है। इस तरीके से होता है। और देखिए, Why is there so much noise in the jungle? I just cannot sleep. भाई जंगल में साउंड तो दोपहर में ही होता है, तो यानी ये उल्लू महाराज हैं, उल्लू महाराज हैं। दिन में सोते हैं, रात को जगते हैं, रात में इनको दिखाई देता है। और ये क्या बता रहे हैं, ये इनसे क्या कह रहे हैं, Dear owl, the birds are all praising themselves and shouting. तो जिनमें बाकी पक्षियां तो जगते हैं, उल्लू महाराज सोते हैं। हम्म, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.